गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पाठ 18 सीख भरे दोहे। तो इस पाठ में हम पढ़ेंगे कुछ दोहे और उनके अर्थ को। चलिए पढ़ते हैं पहला दोहा। जाको राखे साइयाँ, मार सके ना कोई, बाल न बाका कर सके, जो जगबैरी होई। इसका अर्थ है कि जिसके साथ ईश्वर है, उसका कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। यदि पूरा संसार ही क्यों ना आपका शत्रु हो जाए, बैरी हो जाए, फिर भी वो आपके, आपका कोई भी नुकसान नहीं कर सकता है। अगला दोहा है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुरी करेगो कब। इस दोहे का अर्थ है, जो काम हमें कल करना है, उस काम को हमें आज ही कर लेना चाहिए, और जो काम हमें आज करना है, उसे हमें अभी कर लेना चाहिए, क्योंकि समय का कोई भरोसा नहीं है, समय कब पलट जाए तो आप अपना काम कब करेंगे। अर्थात काम को समय रहते ही पूरा करना चाहिए और किसी भी काम को हमें कल पर नहीं टालना चाहिए। अगला दोहा है, रात गवाई सोए के, दिवस गवाया खाए, हीरा जन्म अमोल था, कौड़ी बदला जाए। इस दोहे का अर्थ है, रात सोने में बिता दी और दिन खाने में। हीरे जैसा अनमोल जन्म जो हमें ईश्वर ने दिया था, इसका हमने कुछ भी सार्थक कार्य नहीं किया, कुछ भी अच्छा कार्य नहीं किया, इसको हमने कौड़ी के समान बदल दिया। यानी हमने पूरे जीवन में सार्थक कार्य न करके इस हीरे जैसे अनमोल जन्म को व्यर्थ ही गवा दिया। अगला दोहा है, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप शीतल होए। इस दोहे में कहा गया है कि हमें हमेशा मधुर वाणी बोलनी चाहिए। वाणी ऐसी होनी चाहिए जिससे दूसरे के मन को भाए, यानी लोगों को सुन करके उनका मन प्रसन्न हो जाए, दूसरों को भी अच्छा लगे और खुद को भी अच्छा लगे। अगला दोहा है, अति का भला न बोलना, अति की भली न चुप, अति का भला न बरसना, अति की भली न धूप। इस दोहे में कहा गया है कि अधिकता किसी भी चीज़ की अच्छी नहीं होती है। बहुत ज़्यादा बोलना भी नुकसानदायक होता है, बहुत चुप रहना भी नुकसानदायक होता है, और बहुत ज़्यादा बारिश हो तो भी नुकसान होता है, और बहुत ज़्यादा अगर धूप हो तो भी नुकसान होता है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ की अधिकता अच्छी नहीं होती है।
इस दोहे से हमें क्या सीख मिलता है? इस पाठ से हमें यह सीख मिलता है कि मीठे वचन से हम जग को जीत सकते हैं, सभी के मन को जीत सकते हैं। तो इस पाठ में बस इतना ही। धन्यवाद।